राधे राधे भक्तों। भक्तों, इस चैनल में आप सभी का स्वागत है और मैं आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ दिल से आप सबके सपोर्ट के लिए। जो नए लोग पहली बार इस चैनल पर हैं, कृपया चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो आपको समय पर मिल जाए। आज हम बात करेंगे कार्तिक माह की कथा के बारे में। इस कथा को अंत तक जरूर सुनिएगा, तभी इसका लाभ आपको मिलेगा। सुनने मात्र से फल प्राप्त होता है और दूसरों को भी ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि आपके हाथों से ये शुभ काम हो और दूसरों को भी इस कथा का श्रवण करने को मिले। कार्तिक माह का फल प्राप्त हो उन सबको। कार्तिक माह में ब्रह्म मुहूर्त में उठना चाहिए। कोशिश कीजिए ब्रह्म मुहूर्त के सुबह साढ़े चार से लेकर पाँच बजे तक आपके हर काम मतलब कि स्नान वगैरह हो जाए। फिर भगवान की उपासना कीजिए और भगवान सूर्य को जल भी चढ़ाएं। और तुलसी माता का तो इन पूरे मंथ महीने में बहुत ही ज़्यादा महत्व होता है। तुलसी माता का पूजन कार्तिक माह में अत्यंत ही शुभदायी है। अगर आप सुबह पूजा पाठ न कर पाए, मान लिया बिजी होते हैं, किसी को नौकरी जाना होता है, घर में बच्चे स्कूल जाते हैं, तो पूजा पाठ ना कर पाए, दीपदान ना कर पाए, तुलसी माता को जल अवश्य चढ़ाएं। जल सींचने से भी माता अत्यंत ही प्रसन्न होती है और फलदायी फल मिलता है। दीपदान सुबह न कर पाए तो संध्या के समय दीपदान अवश्य करना चाहिए, ये बहुत ही फलदायी होता है। कार्तिक माह में नित्य प्रतिदिन आपको इसी प्रकार से स्नान में पूजा करना है, इस कथा का श्रवण भी करना है, तभी आपको इन इस माह में उचित फल और हर मनोकामना आपकी पूर्ण होगी। कथा श्रवण करने से आपका महा आपको महान फल की प्राप्ति होती है। कथा सुनने के बाद यदि आप प्रतिदिन दान करेंगे तो ये अत्यंत ही लाभकारी होता है आपके लिए। कुछ भक्तगण कार्तिक महीने के अंत में भी एक साथ दान करते हैं, वह भी फलदायी तो होता है, परंतु शास्त्रों में लिखा हुआ है कि कार्तिक माह में दान पुण्य का बहुत ही महत्व है और नित्य प्रतिदिन करना चाहिए। दान में हमें किसी भी प्रकार का दान में हमें दान में हम किसी भी प्रकार का दान कर सकते हैं, जैसे कि गोदान हो गया, अपनी बरकत के हिसाब से आप लोग दान कर सकते हैं, ब्राह्मण को दक्षिणा दे सकते हैं और फलदान दे सकते हैं, वस्त्रदान हो गया, अन्नदान है, स्वर्णदान है, चांदी भी दान कर सकते हैं, आदि अनेकों दान हैं जो आप कार्तिक माह में देके अच्छा फल प्राप्त कर सकते हैं। कार्तिक माह में प्याज लहसुन खाना वर्जित माना जाता है। मदिरा, अंडा, मांस भी नहीं खाना चाहिए। अरहर की दाल और चावल भी शास्त्रों में वर्जित हैं। बहुत सारे जिन ऐसे फल होते हैं जिनमें बीज होते हैं, वह फल भी कार्तिक माह में वर्जित माने गए हैं। ब्रह्मचर्य का पालन करना व जमीन पर सोना अत्यंत ही लाभकारी और पुण्यकारी होता है। किसी को नुकसान कष्ट नहीं पहुंचाना, पेड़ पौधे नहीं काटने होते हैं और ना ही झूठ बोलना चाहिए।
पूरे संयम के साथ कार्तिक माह का पालन करना चाहिए। किसी से भी वाद विवाद, लड़ाई झगड़ा नहीं करना चाहिए। ये नियम है कार्तिक माह के। अगर आप इन सब का पालन करेंगे तो निश्चित रूप से ही आप पर भगवान विष्णु नारायण महाराज की कृपा बरसेगी, उसे कोई नहीं रोक सकता। आपकी सारी मनोकामनाएं विष्णु भगवान पूरी करेंगे। धन संपदा आपको आपकी होगी, क्योंकि कार्तिक माह में सुबह का स्नान तीर्थ यात्रा के समान फलदायी होता है। घर में अगर आप कार्तिक माह में ब्रह्म मुहूर्त में स्नान करते हैं तो अपने नहाने के जल में थोड़ा सा गंगा जल मिला लीजिए, उससे स्नान करना भी तीर्थ स्थान के तुल्य माना जाता है शास्त्रों में, और आपको गंगा स्नान का फल प्राप्त होगा। गंगा स्नान करते समय गंगे माँ को स्मरण करना अत्यंत आवश्यक होता है। अन्य भगवानों के नाम भी साथ लीजिए और सबको स्मरण करके उनको जल से जल अर्पित कीजिए अपने हाथों की अंजलि में भर के। कार्तिका के मा-, कार्तिक माह में दीन दुखियों को कंबल, वस्त्र, गर्म कपड़े आदि दान करना बहुत ही उचित माना जाता है। गरीबों को भोजन का दान भी अत्यंत लगता है, ये परम कल्याणकारी होता है। कार्तिक माह में तुलसी माँ का पूजन महाकल्याणकारी होता है। साथ में आप शालिग्राम व आंवले का भी पूजन कर सकते हैं, जो अत्यंत ही फलदायी होता है। कार्तिक माह में यज्ञ, कीर्तन, पूजा, व्रत, तीर्थ स्थान जाकर स्नान करना जो भी करते हैं उसके जीवन में कष्ट आता ही नहीं। वे जो अगर होता भी है तो कष्ट व दुख सारे ही विष्णु भगवान हर लेते हैं, क्योंकि कार्तिक मास भगवान विष्णु को अत्यंत प्रिय है। भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी को भी अत्यंत प्रिय है। तो जो भक्त उनकी पूजा उपासना करेगा और इस महीने में उनको हर नियम से उनको याद करेगा तो वो भक्त भी उनको अत्यंत प्रिय हो जाते हैं। उसके हर पाप कष्ट भगवान विष्णु हर लेते हैं। कार्तिक स्नान कोई भी कर सकता है, कुंवारी कन्या, माताएं, सुहागिन स्त्री, विधवा स्त्री, पुरुष भी कार्तिक माह का स्नान कर सकते हैं और पूजा पाठ कर सकते हैं। कार्तिक माह का कार्तिक माह का स्नान जो भी स्त्री पुरुष करते हैं सबके पाप का नाश होता है, पुण्य का उदय होता है, उनके जीवन की समस्त अभिलाषाएं पूर्ण हो जाती हैं। यदि आप नौकरी, व्यापार, शिक्षा, धन, विवाह को लेकर परेशान हैं और तो कार्तिक माह में प्रतिदिन ब्रह्म मुहूर्त में स्नान करके तुलसी माता का पूजन कीजिए। दीपदान दिन में ना कर पाए, सुबह ना कर पाए तो शाम को अवश्य कीजिए। तुलसी माता का पूजन करें और भगवान विष्णु को भी अपनी मनोकामना कहें जब आप पूजा करते हैं। बहुत ही जल्द आपकी मनोकामना संपूर्ण होगी। कर्ज की समस्या हो, संतान की प्राप्ति ना हो रही हो, कोई धन धान्य से आपको परेशानी हो, कोई कर्ज मुक्ति के लिए आप कुछ उपाय करना चाहते हैं तो कार्तिक में प्रतिदिन स्नान करके जो उपयोग बताए गए हैं ऊपर वो सब कीजिए, क्योंकि ये महीना माता लक्ष्मी को भी बहुत प्रिय है।
यदि आप कार्तिक के पूरे महीने व्रत करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। सुबह दिन में आप फलाहार कीजिए और शाम को संध्या काल में आप भोजन कर सकते हैं, लेकिन भोजन सात्विक हो, उसमें मांस, अंडा, मछली या फिर लहसुन प्याज ना हो, और दाल चावल भी वर्जित होते हैं, ये नहीं खाने हैं। ये ज़रूरी नहीं कि आप पूरे व्रत करें, सबकी श्रद्धा होती है, कोई कोई महीने में अगला पिछला या पिछले दो या पांच व्रत भी रख सकते हैं, उनका फल भी उनका फल भी पूरा प्राप्त होता है। स्नान दान व यज्ञ का विशेष महत्व होता है और पूरे महीने में स्नान दान यज्ञ तो करने ही चाहिए। अनजाने में हमसे जो पाप होते हैं उन्हें नष्ट करने के लिए महीना अत्यंत शुभकारी माना जाता है।